हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। जिया स्कूल चली गई है और इनके लिए ना नाश्ता बना रहे थे। एक पराठा एक पराठा बना के रख दिए थे और एक पराठा बेल रहे थे। चाय भी बना लिए थे, लेकिन ना जिया को छोड़ने का लेट हो रहा था, इसीलिए ये चले गए जिया को छोड़ने के लिए। तो चलिए ये पराठा भी सेक लेते हैं और चाय जो है उसमें दूध वूध डाल देते हैं, आते ही होंगे। तो इनको नाश्ता दे के चले गए थे डलिया वलिया धोने के लिए, बड़ी गंदा हो गया था। रोज़ सोच रहे थे लेकिन हो ही नहीं पा रहा था। अभी इसको रख देते हैं, थोड़ा सा सूख जाएगा। और इधर भी देख ले, ध्यान लगा हुआ था कि नाश्ता दे के आए हैं, कहीं को चाहिए ये होगा तो झूठ मूठ का, लेकिन नाश्ता कर चुके हैं और नाश्ता करके लग रहा है फ्रेश व्रेश होने के लिए गए, क्योंकि फिर ऑफिस भी जाएंगे ना। तो ये देखिए चाय पराठा ये नाश्ता कर लिए हैं। और इतनी गर्मी है ना कि ऊपर छत पे, जबकि अभी इतना तेज़ तो धूप नहीं है लेकिन फिर भी है गर्मी। और आज ना, आज जिया का जल्दी छुट्टी हो जाएगा, साढ़े नौ बजे ही छुट्टी हो जाएगा। तो पहला तीन पीरियड था, तो बाकी जो कॉपी वॉपी सब यहीं पे छोड़ के गई है। लंच बॉक्स उसका आज निकला है, जबकि दो तीन दिन की उसकी छुट्टी थी। <laughs> उसके बाद आज जाके लंच बॉक्स निकला है। ये सब मेरे ही मत्थे है। चलेंगे अभी इसका कॉपी किताब ना अच्छे से रख दें और ये ऑफिस चले जाएं, उसके बाद थोड़ा सा टेंशन फ्री रहे। जब तक ये रहेंगे ना तब तक कहीं आप हिल डुल नहीं सकते हैं कि कब क्या चीज़ चाहिए, क्या लेना है। तो ये तो जिया आ चुकी है और आते के साथ देखिए तो क्या कर रही है।
आते के साथ नहीं हो गया एक घंटा।
एक घंटा हो गया इसको। और ये देखिए, ये सुबह नाश्ता करके नहीं जाएंगी और आने के बाद एकदम फायदा उठा रही हैं। ताकि मैगी ले आए, हमको मिलेगा अभी हाँ हाँ तो हम बनाएंगे, हम खाएंगे।
आपसे बोले तो अब बनाई नहीं। नहीं मिलेगा क्योंकि जो बनाएगा वही खाएगा।
तो ये है नेक्स्ट डे की क्लिप है। उसके बाद फिर कुछ भी नहीं बनाए थे। गर्मी इतनी भयंकर वाली है ना कि फिर मन भी नहीं कर रहा है कुछ काम करने का। और अभी सुबह का हो रहा है, साढ़े पाँच के लगभग हो रहा है और इनका इंतज़ार हो रहा है क्योंकि कल इतनी गर्मी थी ना कि ये ना फिर से कॉलोनी चले गए थे। बोल तो हम लोग को भी रहे थे लेकिन जिया नहीं गई तो जिया की वजह से हम भी नहीं गए, हमें भी ना चले जाना चाहिए था। रात भर ना नींद नहीं आई, पहली बात तो वोल्टेज भी नहीं था, कूलर ना बस हिल रहा था और सारा दिन लाइट नहीं था, तो इसकी वजह से इन्वर्टर भी चार्ज नहीं था, तो नींद पूरी नहीं हुई है। सर में दर्द हो रहा है हल्का हल्का और गर्मी की वजह से ना मेरा होता ही है, गर्मी के टाइम में अधिकतर मेरा सर दर्द होता है। तो सुबह का टाइम है, दरवाज़ा वरवाज़ा खोल के और इंतज़ार कर लेते हैं ये आ जाए ना। उसके बाद चाय पियेंगे और चाय पीने के बाद कुछ खा के और दवा ज़रूर खाएंगे, क्योंकि बिना दवा खाए तो मुझे आराम नहीं मिलने वाला है।
आधे घंटा भी नहीं हुआ था तो ये आ गए थे, क्योंकि उस दिन हम इनको बोल दिए थे कि उठ के आ जाया करिए। इनको ये लगा कि हम सो रहे होंगे, इसलिए ये ना थोड़ा सा लेट में आते हैं। तो आ चुके हैं, जिया भी उठ चुकी है और जिया चली गई है स्कूल के लिए तैयार होने के लिए। और यहाँ पे हम लोग की एनर्जी ड्रिंक के साथ में, और ये मेरे ऊपर गुस्सा आ भी रहे थे कि बोल रहे थे चलने के लिए तो गई नहीं। और जब मेरा सर दर्द होता ना तो मेरा कहीं पे भी मन नहीं लगता। जिया चली गई है स्कूल और ये नाश्ता बन रहा है इनके लिए, क्योंकि ये नाश्ता करेंगे और उसके बाद ऑफिस जाएंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए आटा भी सना हुआ था और सब चीज़ ऐसे ही फैला हुआ है, क्योंकि सुबह जिया को भी बना के दिए थे और अंडा चेक करने के चक्कर में दो दो बाउल फैलाए थे। उसके बाद आ चुके हैं इधर खेत में। और मुझे ना, मुझे बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें अच्छी नहीं लगती, ऐसा नहीं कि मुझे बहुत चाहिए अच्छी अच्छी चीज़ें, मुझे ना छोटी छोटी चीज़ों में भी बहुत खुशी मिलती है। तो ये जो ट्रैक्टर चलता है ना खेत में, हमको ये सुनना बड़ा अच्छा लगता है। उसके बाद साढ़े नौ हो चुका था, जिया आ चुकी है और आने के बाद बना रही है कोल्ड कॉफ़ी, क्योंकि कल से ही मन करा था। और इसका तो दस बजने वाला है, झाड़ू वाड़ू सब कुछ लगा चुके हैं, किचन भी साफ कर चुके हैं। ये देखिए जिया भी स्कूल से आ गई है। अब सिर्फ थोड़ा सा बर्तन है, बर्तन धोएंगे और खाना बनाएंगे। पसीना देखिए, गर्मी बहुत भयंकर वाली है, हद से ज़्यादा वाली जो गर्मी होती है ना वो है। तो कॉफ़ी पी लेते हैं, थोड़ा देर बैठ लेते हैं, फिर चलते हैं खाना बनाने के लिए। और आज वॉशिंग मशीन नहीं ऑन की क्योंकि इधर बीच ना वॉशिंग मशीन दो तीन दिन लगातार चला था, तो आज सोच रहे हैं कि अपने आप को भी रेस्ट देते हैं और वॉशिंग मशीन को भी रेस्ट देते हैं। अच्छा, तो ठंडी ठंडी मेरी कोल्ड कॉफ़ी आ गई है और समझ में ही नहीं आ रहा है कि गर्मी का टाइम चल रहा है कि बरसात का टाइम चल रहा है, क्योंकि गर्मी से भी ज़्यादा गर्मी अभी पड़ रही है। तो कोल्ड कॉफ़ी पी लेते हैं और उसके बाद खाना बनाने चलते हैं। तो आ चुके हैं खाना बनाने के लिए और बहुत दिन से ना बस मसाला मसाला चल रहा था, गोश्त, पुलाव, खिचड़ा, ये सब। तो अब सादा खाना खाने का बहुत मन कर रहा है, सबका सादा खाना, क्योंकि मसाला से सब लोग परेशान हो गए। तो आज बनाने वाले हैं दाल चावल और नेनुआ की सब्जी, यानी कि तुरई जो आप लोग बोलते हैं, हम लोग नेनुआ बोलते हैं, इसलिए नेनुआ मुंह पर आता है ज़्यादा। तो चलिए दाल चढ़ाने की तैयारी हो रही है, बर्तन धो चुके हैं, देख सकते हैं आप लोग बर्तन, ये देखिए। तो चलिए दाल चढ़ा देते हैं। और दाल ना मेरे पास ये जो हम लोग वो मार्केट वाला यूज़ नहीं करते, छिलका वाला ही यूज़ करते हैं। तो ये वाली जो दाल है ये पुरानी है और अभी जो लेकर आए हैं ये, ये देखिए, है ना? तो जब भी कभी कोई ना आती गाँव से जो कोई बेचने वाली आती है ना तो अच्छा जो दाल होता है तो ये एक दो किलो लेके और रख देते हैं। और आज हम सोच रहे हैं ना कि अरहर की दाल में थोड़ा सा चने की दाल भी ऐड कर देते हैं, हल्का सा, क्योंकि पता नहीं क्यों आज मुझे मन कर रहा है। और आज ना थोड़ा स्पेशल वाला उसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, टमाटर सब कुछ डाल के जो दाल चढ़ाते हैं ना, वो वाला बनाएँगे देसी घी डाल के। आज प्लेन दाल नहीं बनाएँगे, ठीक? तो इतना सा ही, इतना सा ही बस इसमें चने की दाल ऐड करेंगे। चने की दाल जल्दी गलता नहीं है, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। गल गया तो टेस्ट अच्छा आएगा। और ये वाली जो दाल होती है ना, ये थोड़ी सी गाढ़ी ही अच्छी लगती है, पतली वाली अच्छी नहीं लगती है। इसको धो लेते हैं। तो आ चुके हैं दाल धोने के लिए और ये देखिए बर्तन का पूरा लाइन लगा हुआ है, खाना वाना बना लेना। उसके बाद ये बर्तन भी लगा देंगे और सबसे ज़्यादा बोरियत यही लगता है। बर्तन धुलने को तो धुल जाता है लेकिन रखने में बड़ा टाइम लग जाता है। तो दो तीन बार अच्छे से दाल धो लेते हैं क्योंकि ये दाल में ना छिलका होता है तो दो तीन बार रगड़ रगड़ के धोइए ना तो छिलका निकल जाता है। ठीक है, वैसे तो छिलका खाने में कोई ऐसा बुरा नहीं लगता, लेकिन सिर्फ़ देखने में थोड़ा सा वो लगता है। अगर इसको थोड़ा देर फुला दीजिए तो सारा छिलका निकल जाएगा और मार्केट वाला जो आपका दाल होता है ना, जो छिल, बिना छिलके वाला तो वो तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे जो नॉर्मल जो पानी हम लोग यूज़ करते हैं ना, वो वाला पानी नहीं डाल रहे हैं, इसमें डाल रहे हैं आरओ का पानी। उससे क्या होगा, जो चने की दाल है ये सब जल्दी जल्दी सा गल जाएगा, इसीलिए इसमें आरओ का पानी डाल दिया। और उसके बाद यहाँ पे महीन कट करके आधी से थोड़ा सा ज़्यादा प्याज था तो वो डाल दे रहे हैं। दो तीन इसमें हरी मिर्च डाल दे रहे हैं। अभी का जो हरी मिर्च है ना वो तीता नहीं होता है, तो दो तीन अच्छे से डाल दीजिए। और छोटा सा इसमें टमाटर डाल रहे हैं। वैसे तो टमाटर इसमें ज़्यादा ही पड़ता है, लेकिन टमाटर बहुत महँगा है, इसलिए छोटा सा ही ना काफ़ी है। और सब चीज़ ना एकदम महीन कट कर कर के इसमें डाल रहे हैं। थोड़ा सा इसमें लहसुन, थोड़ा सा इसमें अदरक महीन चॉप करके आप डाल दीजिए। मैं इसमें अदरक अभी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे <laughs> याद ही नहीं था उस समय, तो इसीलिए मैं स्किप कर दी। आप लोग डाल सकते हैं। और अदरक को चाहे ना तो कूट के भी डाल दीजिए, पेस्ट हो तो पेस्ट डाल दीजिए, लेकिन मैं पेस्ट कभी नहीं डालती क्योंकि उससे ना पूरा कलर ही एकदम चेंज हो जाता है। तो मुझे थोड़ा सा महीन चॉप करके ज़्यादा अच्छा लगता है। ये ऑप्शन आपके पास है, आप चाहे जैसे है वैसे डाल सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे ना लहसुन को भी महीन एकदम कट करके और डाल दिए हैं, दो तीन ज़्यादा नहीं डाले थे। उसके बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और उसके बाद इसमें हल्दी डाल दीजिए। हल्दी भी, नमक तो चाहिए, नमक हल्दी। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा ना हम जीरा और गोल मिर्च डाल दिए थे। इसमें कोई भी जैसे कि छौका लगाते हैं तड़का वाला वैसा नहीं है, बस ऐसे ही सब कुछ डाल दिए। थोड़ा सा इसमें हींग डाल दिए और कुकर लगा दिए। अभी मेन चीज़ तो भूल ही गए, अधिकतर ऐसा होता है ना कि ऐसा कर लीजिए फिर याद आता है। अभी देखिए छिलका उल्का सब हटा लिए, साफ़ कर लिए, फिर मुझे याद आया कि अरे इसमें देसी घी तो डाले ही नहीं है और बिना देसी घी के ये दाल तो अधूरी अधूरी सी है। और जब भी कभी दाल वाल बनाइए ना तो थोड़ा सा उसमें तेल, सरसों का तेल या देसी घी डाल दीजिए तो वो ना पूरा कुकर ख़राब नहीं होता है, दाल जो बाहर आता है ना वो नहीं होता है, ये भी है। ठीक है। तो फिर से ढक्कन लगा के और धीमी आंच पे छोड़ दिए हैं और अब चलते हैं सब्जी का बनाने के लिए। सब्जी का बनाने <laughs> तो नेनुआ निकाल लेते हैं फ्रिज में से और बैठ के जिया के साथ कूलर में, क्योंकि बिना कूलर के आपको कहीं पे भी मन नहीं लगने वाला है। इतनी भयंकर वाली गर्मी है और हमारे घर में तो कुछ ज़्यादा ही गर्मी पड़ती है क्योंकि हम लोग के यहाँ एग्जॉस्ट फ़ैन नहीं है। बहुत सारी जो चीज़ें हैं ना, छोटी छोटी जो चीज़ें हैं, अब लेना है, लेना अभी नहीं है, जब थोड़ा सा टाइम होगा तब धीरे धीरे करेंगे, ठीक है। तो बैठ के जिया के पास थोड़ा देर बातचीत भी किए और फिर वहीं पे सब्जी काट के और ले आए। उतने देर में दाल भी पक गई थी और कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। और ये वाली जो कढ़ाई है ना, ये स्टील वाली, तो यही वाली चढ़ा दी है। ये थोड़ी सी फैली हुई रहती है और मुझे ना इसमें काम करने में अच्छा लगता है, अच्छे से जैसे फैला हुआ रहता है ना और इवन एकदम कुक होता है, तो जल्दी जब कभी काम होता है तो इसमें करने में मज़ा आता है। और ढक्कन वाला भी है और देखने में अच्छा लगता है तो बनाने में भी मन लग जाता है। तो सरसों का तेल डाल दिया और उसके बाद ना इसमें एक बड़ी साइज़ की प्याज डाले हैं। मुझे नेनुआ के साथ ना जो प्याज थोड़ा सा ज़्यादा होता है तो वो अच्छा लगता है। ये जो स्पून है लकड़ी वाली, ये देखिए क्रैक हो गई है। और ना बहुत डर डर के हम खाना बना रहे थे, कब टूट जाएगा कब टूट जाएगा, चलाने में भी ना दम नहीं लगा रहे थे, ऐसे हल्का हल्का ही कर रहे थे। तो बस प्याज लाल होगा, उसके बाद इसमें नेनुआ डाल देंगे। तो यहाँ पे दाल देखिए अच्छी खासी एकदम गल गई है। पहले हम सोचे थे कि चने की दाल नहीं गलेगी, लेकिन चने की दाल भी गल चुकी है। और बस इसको खाली कर दिए क्योंकि उसी में ना चावल भी चढ़ा देंगे, तो एक तरफ चावल चढ़ा देंगे और एक तरफ सब्जी भी बन जाएगी। प्याज यहाँ पे लाल हो चुका है तो बस जो नेनुआ कट करके रखे थे उसको डाल देते हैं। और उसके बाद पहले ना तेज़ आंच पे रखेंगे क्योंकि नेनुआ पानी बहुत छोड़ता है और उसमें जब नमक डाल दीजिए तब तो और भी छोड़ता है। और अगर आप इसको ढक के ना पानी के साथ पकाएंगे तो नेनुआ बहुत ज़्यादा गल जाएगा और पानी ना सूख नहीं पाएगा। तो इसीलिए थोड़ा देर पहले तेज़ आंच में कर लीजिएगा, पानी आधा उसका जल जाएगा, उसके बाद इसको ढक के और धीमी आंच पे छोड़ दीजिएगा तो नेनुआ बहुत अच्छा बनता है। और मैं इसमें कोई मसाले ऐड नहीं करती हूँ। मेरे ख्याल से ये होता है ना कि हर जो सब्ज़ी वब्जी होती है वो मसालों से ही उसमें टेस्ट नहीं आता है। कुछ ओरिजिनल जो होता है ना, मुझे पहाड़ी खाना बहुत पसंद है, कभी खा ही नहीं हूँ, लेकिन देखने में, क्योंकि पहाड़ का जो खाना होता है ना उसमें देखिए अगर तो कोई मसाला नहीं होता है, हल्के से तेल में बनता है और सब <laughs> कितना एंजॉय करते हैं। मेरा बहुत मन है कि कभी अगर ऐसा कभी मौका हुआ तो मैं जाऊँगी और पहाड़ी खाना को इंजॉय करेंगे। तो यहाँ पे मेरा जो स्पून है कितने देर से डर डर के बना रहे थे और डर के आगे जीत बिल्कुल भी नहीं है, तो स्पून टूट चुका है। तो बस आज ही इसका भी एंड हो गया। काफ़ी टाइम से था, जबकि ज़्यादा यूज़ तो करते नहीं थे, लोकल ही था। तो यहाँ पे नेनुआ की सब्ज़ी तैयार हो चुकी है, भुन भुन के एकदम सुखा चुके हैं और जो तेल है वो भी छोड़ दिया। अब इससे ज़्यादा नहीं भुनेंगे, नहीं तो फिर खाने में ना कम पड़ जाएगा। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। I hope कि आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा लाइक कर लीजिएगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते।